कहावतों की कहानियां, लेना एक न देना दो। एक पोखर के पास एक मोर और कछुआ साथ साथ रहते थे। मोर पेड़ पर रहता और दाना चुग्गा खाकर प्रसन्न रहता। उसका मित्र कछुआ पोखर में रहता और बीच बीच में पोखर से बाहर निकलकर मोर के साथ देर तक बातें करता। एक बार उस स्थान पर एक बहेलिया आया और उसने मोर को अपने जाल में फंसा लिया। वह मोर को बेचने के लिए हाट की ओर ले जाने लगा। इस पर मोर ने बहेलिए से बड़े कातर स्वर में कहा, तुम मुझे जहां चाहे मर्जी ले जाओ, लेकिन जाने से पहले मैं पोखर में रहने वाले अपने मित्र कछुए से मिलना चाहता हूँ। फिर तो उससे कभी मुलाकात होने से रही। बहेलिया राजी हो गया। मोर को बंदी हालत में देखकर कछुआ बहुत दुखी हुआ। उसने बहेलिए से कहा, यदि तुम मेरे मित्र मोर को छोड़ दो तो मैं तुम्हें एक कीमती उपहार दूंगा। बहेलिया मान गया। कछुए ने तालाब में एक डुबकी लगाई और मुंह में एक कीमती हीरा लेकर बाहर आ गया। बहेलिए ने हीरे को देखा तो उसके एवज में उसने मोर को छोड़ दिया। उधर हीरा लेकर बहेलिया चल गया तो कछुए ने मोर को कहीं दूर जाकर छुप जाने की सलाह दी। मित्र की बात मानकर मोर दूर चला गया। रास्ते में बहेलिए को लालच आ गया। उसके मन में विचार आया कि उसे कछुए से मोर की रिहाई के बदले में एक नहीं दो हीरे लेने चाहिए थे। यह ख्याल आते ही वह कछुए से मिलने पोखर पर आया। उसने कछुए से कहा कि मुझे मोर की रिहाई के बदले एक की जगह दो हीरे चाहिए थे। उसकी बात सुनकर कछुआ समझ गया कि उसके मन में लालच आ गया है। सो कछुए ने बहेलिए से कहा, ठीक है, मैं तुम्हें इसके साथ का दूसरा हीरा ला देता हूँ, जरा मुझे पहला वाला हीरा दे दो। बहेलिए ने कछुए को हीरा दे दिया। कछुए ने हीरा लिया और पोखर में चला गया और बहुत देर तक वापस नहीं आया। यह प्रसंग सभी को मालूम हो गया और सब कहने लगे कि बहेलिए को एक हीरा वापस नहीं देना चाहिए था और न ही कछुए को दो हीरे देने थे। तभी से यह कहावत मशहूर हो गई, लेना एक न देना दो।